इन दोनों की हाइट तीन और ढाई फीट है और ये इनकी छोटी सी प्यारी सी बेटी है और लोग इन्हें बौना बंठा बोलते थे पहले, लेकिन इन्होंने बेटी को जन्म दिया और तीन फीट हाइट है आपकी।
फीट। जी।
जी तीन फीट है।
अच्छा बच्चे का क्या डॉक्टर ने क्या बोला है? बच्चा लंबा होगा या आप लोगों की हाइट के?
डॉक्टर तो उसी समय देख करके बताया कि बेटी और बेटा में क्या फ़र्क है कुछ फ़र्क तो नहीं देख।
आइए दोस्तों, आपको एक युवा जोड़े से मिलाते हैं जिनकी हाइट सुनकर आप हैरान हो जाएँगे। लड़के की हाई भी हाइट भी सेम है और लड़की की हाइट भी सेम है। दोनों की हाइट तीन तीन फुट है और अभी इस लेडीज़ ने एक छोटे बेबी को जन्म दिया है जिसको अभी दो तीन दिन ही हुए हैं। यहाँ पर रिपोर्टर इनसे पूछ रहा है कि आपको कैसा लग रहा है छोटे से बेबी को पैदा करके? आपने सोचा था कि आपके यहाँ एक छोटा बेबी पैदा हो जाएगा? तो ये बोल रही कि हाँ, मैंने बिलीव भी नहीं किया था कि मेरी शादी भी हो जाएगी और मेरे बच्चा भी हो जाएगा। मुझे भगवान ने सारी खुशियाँ दे दी हैं। रिपोर्टर इनसे पूछ रहा है कि आपके यहाँ लड़की पैदा हो गई, इससे आपका क्या नज़रिया है? तो इनके पिताजी ने कहा, आजकल लड़कियाँ भी वो सब कर रही हैं जो लड़के भी नहीं कर पाते, तो मैं नहीं सोचता कि लड़के और लड़की में फ़र्क है। और इनसे पूछा गया कि आप पिता बनकर कैसा महसूस कर रहे हैं, तो उन्होंने बताया मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है एक पिता बनकर, और इनका बच्चा भी स्वस्थ है। तो इनसे रिपोर्टर ने पूछा कि डॉक्टर ने क्या कहा, इसकी हाइट इतनी ही रहेगी या बढ़ेगी या आप लोगों जितनी ही रहेगी? तो इन्होंने बताया कि नहीं, डॉक्टर ने बोला कि इस बच्चे की हाइट अच्छी रहेगी क्योंकि इसके हाथ भी लंबे हैं और देखिए आप देखने में भी ठीक लग रहा है। तो मेरे बच्चे की हाइट तो लंबी ही होगी, मेरे जितनी नहीं होगी।
एक बार इनकी बेटी को दिखाइए। ये जोड़ा आपको शायद पहले इंटरनेट पे खूब वायरल मिलता होगा और आज भी वायरल है। इन दोनों की हाइट तीन और ढाई फीट है और ये इनकी छोटी सी प्यारी सी बेटी है और लोग इन्हें बौना बंठा बोलते थे पहले, लेकिन इन्होंने बेटी को जन्म दिया और सबसे बड़ी चीज़ तो ये है कि बेटी ने जन्म लिया है। छोटी मानसिकता के लोग बेटियों को नहीं देखना चाहते हैं, लेकिन योगेंद्र जी भले ही छोटे हैं लेकिन इनकी सोच बहुत बड़ी है।
इनसे रिपोर्टर ने पूछा आपने अपने बच्चे का क्या नाम रखा है? तो उन्होंने बताया मैंने अपनी बच्ची का नाम पुष्पांजलि रखा है, जो कि अपनी अपनी वाइफ पूजा के नाम पर रखा है। तो रिपोर्टर ने पूछा कि और आपके नाम का वाई कहाँ गया? तो इन्होंने कहा जो मुझे मेरे दर्शक दर्शकों ने कहा मैंने वही नाम रखा है, तो मैंने अपनी वाइफ के नाम पर ही अपनी बच्ची का नाम रख दिया। और बोल रहे हैं कि मेरे घर तो साक्षात लक्ष्मी पैदा हो गई हैं, मैंने तो सोचा भी नहीं था कि मेरे यहाँ एक बेबी बच्चा पैदा होगा, क्योंकि लोग बहुत ही पता नहीं क्या क्या बोलते हैं। कोई बोना बोलता है, कोई छोटा बोलता है, कोई नाटा बोलता है। लोग तो पता नहीं क्या क्या बोलते हैं, लोगों की जैसी सोच है वैसे ही बोलते हैं। अब सब की बोलती बंद हो जाएगी।
क्या जी खुश है बेटी हुई है?
बहुत ज़्यादा खुश है।
बहुत खुश है।
जी बहुत ज़्यादा।
अच्छा यूट्यूब पे व्लॉगिंग वगैरह करती थी और व्लॉग बनाती थी, अब बच्चे के साथ भी व्लॉगिंग कीजिएगा?
जी।
बच्चे भी अभी।
ये बोल रहे हैं कि अपने बच्चे से भी व्लॉगिंग कराएंगे, तो हाँ इनके पिताजी और इनकी मम्मी बोल रही हैं हाँ जी बिल्कुल हम इनसे ब्लॉगिंग कराएंगे। और देखिए ये कैमरे को देखकर अपनी आँखें खोल रही है और इस पर कैमरा फोकस किया जा रहा है। अब मैं इनकी पढ़ाई के बारे में बताऊँ तो जो योगेंद्र जी हैं, इन्होंने बीए किया है और इनकी वाइफ नाइन्थ पढ़ी हुई हैं। और आप देख सकते हैं, पढ़ा लिखे हैं, दोनों होशियार हैं और कितना क्यूट सा कपल है जिन, जिनकी एक फैमिली कंप्लीट हो गई है। आप लोग कमेंट करके बताएँ कि आप लोग इनके परिवार के बारे में क्या कहना चाहते हैं, अपनी राय दीजिए। और ये वैवाहिक जोड़े की हाइट ढाई फीट और तीन फीट है। आप बिलीव नहीं कर पा रहे होंगे, मैं भी बिलीव नहीं कर पा रही थी। और आप सामने देख सकते हैं कि इन्होंने एक छोटे से बेबी को जन्म भी दिया है। और देखिए कितना खुश लग रहे हैं दोनों। और जब रिपोर्टर ने इनसे पूछा कि आप एक लड़की हुई है आपके यहाँ पैदा, तो आपको कैसा महसूस हो रहा है, किस तरह की सोच रखते हो आप लड़कियों के लिए, तो ये बोलते हैं कि मैं तो बहुत ही खुश हूँ, मेरे यहाँ साक्षात लक्ष्मी पैदा हो गई है, मेरे पास शब्द नहीं है, मैं उस ईश्वर का कैसे धन्यवाद करूँ। सामने से रिपोर्टर ने इनसे पूछा कि अब तो लड़की पैदा हो गई है आपके यहाँ, तो आप क्या सोच रहे हैं? तो बोल रहे हैं कि मेरे पे, मेरे कंधों पर दो जिम्मेवारियाँ आ गई हैं, लेकिन मैं इस जिम्मेवारी को पूरे अच्छे से निभाऊंगा और अपनी बेटी को पढ़ा लिखा कर एक अफसर बनाऊंगा। और ये आप लोगों के ज़रिए ही होगा। इन लोगों का एक यूट्यूब चैनल भी है जो कि आप इन्हें भी सपोर्ट कीजिए।
इनके ब्लॉग को ज़्यादा से ज़्यादा पसंद करते हैं तो शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करते चलिएगा।
और मेरा यूट्यूब चैनल है तीन फुट वाला योगेंद्र पूजा ऑफिशियल, उस चैनल पर जाइए और प्लीज़ मेरे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिए।
जब रिपोर्टर ने इनसे पूछा कि पूजा जी आपने सोचा था कि कभी आपके यहाँ बेबी होगा, तो ये सामने से बोल रही हैं कि मैंने तो कभी ये भी नहीं सोचा था कि मेरी शादी होगी और मेरे बेबी होगा। मैं आज बहुत खुश हूँ, मेरी फैमिली कंप्लीट हो चुकी है और मेरे पास शब्द नहीं है।
इनको, इन दोनों लोगों को देखिए और इनकी प्यारी सी नन्ही सी बेटी को देखिए। और ये बात जानकर लोग काफ़ी अचरज में है कि तीन फीट और लोगों का जो बच्चा हुआ है वो काफ़ी ज़्यादा लंबा होने वाला। बाकी।
आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को सपोर्ट करें और अपनी राय बताएं कि आप लोग इन दोनों के बारे में क्या सोचते हैं। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें और इसी तरह आगे बढ़ाते रहें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आप लोगों के लिए ऐसी ही वीडियो आगे भी लाती रहूँगी। Thank you.